आपने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन घंटी को भी दबा दीजिए ताकि आपको नए से नए वीडियो देखने को मिल सकें। आज मैं आपको बड़ा ही, बड़ी ही प्यारी कहानी सुना रही हूँ। धर्म धर्म क्या है? धर्म की परिभाषा क्या है? बहुत से लोग धर्म के बारे में बड़े बड़े भाषण देते हैं, लेकिन उन्हें खुद भी नहीं मालूम कि धर्म है क्या। क्या भगवान की पूजा करना धर्म है? क्या जो है वेदों का पाठ करना धर्म है? क्या जो है मंत्रों का उच्चारण धर्म है? देवी देवताओं की उपासना करना धर्म है? कि जो है तीर्थ करना धर्म है? धर्म है क्या? धर्म की आज तक कोई परिभाषा नहीं है। धर्म सब चीज है, लेकिन असली सच्चा धर्म क्या है वह कोई नहीं जानता है। इसीलिए मैं आप आपको एक बिल्कुल छोटी सी कहानी सुना रही हूँ। धर्म क्या है शायद हमें उस कहानी से ज्ञात हो। एक राजा थे, बहुत पुरानी बात है कि एक राजा थे और उनके चार बेटे थे। चारों बेटे बड़े ही सुंदर और बड़े विद्वान और बहुत अच्छे थे, लेकिन राजा ये चाह रहा था कि मैं अपनी जो है गद्दी एक धर्मात्मा को दूं जो वास्तव में धर्म करने वाला हो। तो उन्होंने अपने चारों पुत्रों से कहा कि भाई आप धर्म को ढूंढ के लाइए। तो उन्होंने कहा ठीक है। तो बड़ा बेटा गया और बड़ा बेटा जो है धर्म को ढूँढने लगा। तो धर्म को ढूंढते ढूंढते उसको जो है कुछ ब्राह्मण मिले जो कि बहुत अधिक जो है पूजा पाठ करते थे, यज्ञ करते थे, तप करते थे और बहुत दुबले हो चुके थे क्योंकि बहुत व्रत वगैरह वो लोग करते थे। तो उन्होंने कहा कि पंडित जी आप हमारे संग चलिए, आप बड़े धर्मात्मा हैं। तो उन्होंने कहा ठीक है। बड़े बेटे ने बताया कि हमारे पिता ने यह शर्त रखी है कि जो सबसे धर्मात्मा बेटा होगा मेरा, मैं उसको ही राजगद्दी दूँगा, तो आप चलिए हमारे साथ। तो सारे ही पंडित प्रसन्न हो गए और वो चलने के लिए तैयार हो गए राजकुमार के संग, और चलते चलते वो राजा के यहाँ पहुँच गए। तो राजा ने उन ब्राह्मणों का बड़ा ही सत्कार किया, उनको तरह तरह के प्रसाद में भोजन में दिए, जो उनको कोई फल खाता था, कोई दूध पीता था, कोई अन्न खाता था, सभी ब्राह्मणों को उन्होंने अच्छा अच्छा भोजन कराया।
और उनसे पूछा, भाई आप क्या धर्म करते हो? तो पंडितों ने बताया कि हम लोग बहुत यज्ञ करते हैं। यज्ञ करते हैं, भगवान का मंत्र जपते हैं और जो है उपवास बहुत अधिक करते हैं। तो राजा ने आज्ञा दी कि इन सारे ब्राह्मणों को बहुत अधिक दक्षिणा दी जाए और इनके यज्ञ करने की व्यवस्था भी की जाए और इनके लिए कुछ फलाहार वगैरह दिया जाए और इनको ससम्मान वापस किया जाए। ये लोग बहुत बड़े धर्मात्मा हैं। तो सारे ही पंडित खुश होकर चले गए। अब उनका दूसरा बेटा आया। दूसरा बेटा को एक सेठ जी मिले थे। वो सेठ जी को ले आए। सेठ जी के पास अरबों खरबों की संपत्ति थी। वो नित्य दान करते थे। वो गरीबों को भोजन कराते थे और जो है गरीबों को बहुत अधिक दान देते थे। तो उन्होंने कहा, दूसरे बेटे ने कहा कि देखो पिताजी, ये कितने बड़े धर्मात्मा हैं। तो राजा ने उनका भी बहुत अच्छा स्वागत सत्कार किया, उनको महलों में अच्छे से रखा और उनको बहुत ही आलीशान सुविधाएँ दी गई, क्योंकि वो तो नगर सेठ थे और वो बहुत अरबपति खरबपति थे। तो राजा ने उनकी खूब सेवा की, अच्छे से उनको रखा और राजा ने उनसे पूछा, भाई आप बताइए, आप कौन सा धर्म करते हो? तो सेठ जी ने बताया कि मैं तो नगर सेठ हूँ, मेरे पास तो अपार धन संपत्ति है, मैं अपनी धन संपत्ति से हमेशा गरीबों को दान करता हूँ, उनको भोजन खिलाता हूँ, उनके लिए वस्त्र दान करता हूँ, उनको धन संपत्ति देता हूँ। तो राजा ने कहा, अरे वाह, ये तो बहुत बड़े धर्मात्मा है, इसलिए इनको जो है व्यवस्थित धन देकर और इनकी विदा की जाए। उनको खूब सारा धन और मोहरा देकर विदा कर दिया कि ये और भी अधिक दान कर सकें। अब तीसरा बेटा आया तो तीसरे बेटे को जो है का कहलाते कुछ ब्राह्मण मिले जो बहुत ही दुबले पतले थे, फटे हुए कपड़े पहने हुए थे। तो राजा ने कहा, भाई ये कौन से धर्म करने वाले हैं? बोले, महाराज इनने चारों धाम की परिक्रमा सात सात बार की है, ये बहुत गरीब ब्राह्मण है, ये मांगते खाते हुए तीर्थों को तीर्थ जाते हैं और तीर्थों में भगवान के दर्शन करते हैं और इनके दर्शन मात्र से ही हमको धर्म लाभ हो जाता है। तो राजा ने कहा, हाँ भाई, ये बहुत बड़े धर्मात्मा है, इनको बड़े अच्छे से भोजन कराया जाए, इनको नए वस्त्र दिए जाएं, इनको कुछ स्वर्ण मुद्राएं भी दी जाएं और इनको यथोचित आदर के साथ जो है तीर्थ करने के लिए साधन उपलब्ध कराए जाएं। और राजा ने उनको भी विदा कर दिया और बोले, आप लोग बहुत बड़े धर्मात्मा हैं, इससे कि बहुत अधिक धर्म लाभ प्राप्त होता है।
अब चौथा बेटा आया, वह एक गरीब से किसान को लाया, उसके कपड़े फटे हुए थे। तो राजा ने उससे पूछा कि भाई तुम किसको पकड़ के ले आए? बोले, महाराज, मेरी कुछ समझ में नहीं आया। मैं चारों तरफ़ घूमा, मुझे कोई धर्मात्मा दिखा ही नहीं। मुझे सारे ही घमंडी दिखे, कोई दान कर रहा है, अपना दान का घमंड कर रहा है, कोई तीर्थ कर रहा है तो उनको तीर्थ का घमंड है, कोई मूर्ति पूजा कर रहा है तो उनको मूर्ति पूजा का घमंड है कि मैं सबसे बड़ा पंडित हूँ, मैं सबसे ज़्यादा पूजा करता हूँ। कोई, मैंने कई जगह घूमा पर महाराज मुझे कुछ मिला ही नहीं। मैं थक हार कर वापस आ रहा था कि मुझे कुछ नहीं मिला, तभी मुझे ये आदमी दिखा। तो ये आदमी जो है एक कुत्ता था, पर इसको खुद ही नहीं मालूम कि वो कुत्ता किसका था। मैंने इससे पूछा, भाई ये किसका कुत्ता है? तो इसने कहा, मुझे नहीं मालूम। मुझे तो ये मालूम है कि इस कुत्ते के बड़े बड़े घाव हो रहे हैं और मैं उन घावों को साफ़ कर रहा हूँ और उन घावों को साफ़ करके उसमें मलहम पट्टी कर रहा हूँ जिसमें कि कुत्ते को थोड़ा सा आराम दे सकूँ, क्योंकि मेरे पास कुछ भी नहीं है, मैं तो थोड़ी बहुत सेवा ही कर पाता हूँ। तो मुझे यही अच्छा लगा कि कम से कम इसको घमंड तो नहीं है किसी चीज़ का, और मैं इसको अपने साथ ले आया। तो राजा ने उससे पूछा, भाई तुम कौन हो? तो उसने बताया, मैं एक गरीब किसान हूँ, मेरे पास जो है कुछ भी नहीं है अधिक, मेरे पास थोड़ी सी खेती है, बस मैं उसी से अपने घर का परिवार का खर्चा चलाता हूँ। और राजा ने पूछा, और तुम क्या करते हो? बोले, मैं सेवा करता हूँ, मैं जो है अगर किसी को मेरी आवश्यकता होती है तो मैं उसकी सेवा करने पहुँच जाता हूँ, और अगर किसी भी व्यक्ति को अन्न की आवश्यकता होती है तो मैं उसको मुट्ठी भर अन्न दे देता हूँ महाराज। और मेरे पास है ही क्या, मेरे पास तो ये दो हाथ हैं जिससे मैं गरीबों की जितनी भी बनती है तो सेवा कर सकता हूँ और उनको खाने भर के लिए कभी कभी मुट्ठी भर अन्न भी दे देता हूँ और आए हुए अतिथि का आदर भी करता हूँ। बस मैं तो तीन काम छोड़कर और कोई काम जानता ही नहीं हूँ। तो भगवान, तो राजा को बड़ी खुशी हुई कि एक गरीब, एक दरिद्री किसान जिसके पास सिर्फ खाने के लिए है, जो अपना पूरा जीवन यापन, पूरे परिवार का जीवन यापन सिर्फ खेती पर करता है, और वो कितना दयालु है, वो सब पर दया करता है, वो सबकी सेवा करता है और उसके यहाँ हो या ना हो दूसरों को मुट्ठी भर अन्न देकर उनका पेट भरता है। तो राजा ने कहा कि देखो भैया, जिसके मन में दया है, जिसके मन में दया है और जो दूसरों की सेवा करता है, वही हमारे राज्य का उत्तराधिकारी हो सकता है। क्योंकि हमारी जो प्रजा है वह भी तो यही चाहती है कि सब हम लोगों की दया करें, हमारे राजा दयालु हों, हमारी समय समय पर मदद करें और हमारी रक्षा भी करें।
तो ये सारे गुण मेरे इस छोटे बेटे में ही मिले, क्योंकि इसको वही चीज़ पसंद आई जो कि उसको अच्छी लगी, दया। इसलिए मैं अपनी राजगद्दी का अधिकारी अपने छोटे बेटे को बनाता हूँ। और राजा ने बड़े ही अच्छा आयोजन किया और अपने छोटे बेटे को सिंहासन दे दिया। और वह किसान जो कि कुछ ही पैसे थे जिसके पास, उसको बहुत सारा धन दौलत देकर और राजा ने विदा किया और कहा कि भैया, तुम हमारे यहाँ मंत्री बन सकते हो। और उसको अपने राजा का, माने अपने बेटे का मंत्री बना दिया। इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि धर्म तो है, धर्म तो करो, ना हिंदू, ना मुस्लिम, ना ईसाई, ये सब कुछ धर्म नहीं है। सच्चा धर्म है दूसरों की सेवा करना, दूसरों पर दया करना तो हमें सबसे पुण्य मिलता है और सबकी सेवा भी होती है। धन्यवाद। धन्यवाद। हमें ऐसे लोगों का धन्यवाद करना चाहिए जिससे कि हमें शिक्षा ही शिक्षा मिलती है। इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमें जो है सब पर दया करना चाहिए और सबकी रक्षा करना चाहिए। इस कहानी का यही सार है। बच्चों, इस कहानी को बार बार सुनो और मनन करो, जिससे कि हमारे स्वभाव में थोड़ा सा परिवर्तन आ जाए और हम लोग भी सबकी मदद कर सकें।